हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं राकेश, आप देख रहे हैं Nurses Hub यूट्यूब चैनल। तो फ्रेंड्स, आज अपन बात करेंगे community health officer की वैकेंसी के बारे में और ये वैकेंसी आई है उत्तराखंड गवर्नमेंट के अंदर। तो इस वैकेंसी की कंप्लीट डिटेल अपन वीडियो के अंदर बात करेंगे, तो वीडियो को शुरू से अंत तक देखते रहना। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना। अभी अपन है Official Website के ऊपर और यहाँ पर अपन जो इसको ओपन करते हैं, ये जो लिंक है आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है apply for the M L H P और CHO exam 2021। तो इसके ऊपर अपने को क्लिक करना है और क्लिक करते ही नेक्स्ट इंटरफेस पे अपन पहुँच जाएंगे। यहाँ पर ऑप्शन दो आपको शो करेंगे, जिसमें कि न्यू रजिस्ट्रेशन है और ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन है, और दूसरा यहाँ पर एक आपको नोटिफिकेशन है वो चल रहा है, वो दिखाई दे रहा है आपको। यहाँ पर इसके अंदर लिखा हुआ है कि 2020 और 21 के अंदर जो कैंडिडेट है जिनके अंदर इंटीग्रेटेड कोर्स था एम एल एच पी का, वो कैंडिडेट इसके अंदर एलिजिबल रहेंगे। दूसरा यहाँ पर एडवर्टाइजमेंट जो दिया हुआ है इसका, वो कंप्लीट एडवर्टाइजमेंट भी इस पर अपन क्लिक करके यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। दूसरा ऑप्शन होता है, यहाँ से अगर डाउनलोड नहीं करना है तो यहाँ पर डाउनलोड का ऑप्शन दिखाई दे रहा है ऊपर, इसके ऊपर अपने को क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद में यहाँ पर जो ऑप्शन आ गया है एडवर्टाइजमेंट डाउनलोड करने के लिए, तो दोनों ऑप्शन से अपन डाउनलोड कर सकते हैं। या फिर अपन न्यू रजिस्ट्रेशन के ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ से अपन अपना रजिस्ट्रेशन भी कर सकते हैं, जिसमें कि mobile number, full name, father name, date of birth, email ID और कैप्चा डाल के सबमिट करना है। आपके पास आईडी पासवर्ड आ जाएगा और नेक्स्ट उसमें लॉगिन अपन कर सकते हैं। या फिर यहाँ से भी डाउनलोड के ऑप्शन पे जाके और इसका जो एडवर्टाइजमेंट है वो डाउनलोड कर सकते हैं। अभी अपन ओपन कर लेते हैं इसके जो एडवर्टाइजमेंट है उसको। ऑफिशियल नोटिफिकेशन का जो एडवर्टाइजमेंट था ओपन कर लिया है। ये वैकेंसी है, ये उन कैंडिडेट के लिए जिन कैंडिडेट ने अपने जो बीएससी nursing के फाइनल ईयर और पोस्ट बीएससी nursing के फाइनल ईयर के अंदर एमएलएचपी या फिर सीसीएचएन का जो सर्टिफिकेट है वो उसके अंदर इंटीग्रेटेड था, वही कैंडिडेट इस वैकेंसी के लिए एलिजिबल रहेंगे। फ्रेशर कैंडिडेट जितने भी हैं उन सभी के पास ये सर्टिफिकेट था और जीएनएम कैंडिडेट हैं वो इस वैकेंसी के लिए not eligible रहेंगे। दूसरा, अदर स्टेट के जो कैंडिडेट हैं वो भी इस वैकेंसी के लिए अनएलिजिबल रहेंगे, क्योंकि उनके पास में वहाँ का डोमिसाइल सर्टिफिकेट नहीं है। ऑनलाइन आवेदन करने की तिथि है सत्रह बारह दो हज़ार इक्कीस से और लास्ट डेट है इसमें छब्बीस बारह दो हज़ार इक्कीस, जिसमें फ़ीस जमा करवा सकते हैं। और वेबसाइट से प्रवेश पत्र डाउनलोड करने की जो डेट है वो अट्ठाईस बारह दो हज़ार इक्कीस है और जो एंट्रेंस एग्ज़ाम है वो आएगा तीन एक दो हज़ार बाईस को और रिजल्ट है वो पाँच एक दो हज़ार बाईस को इसमें आ जाएगा। और काउंसलिंग होगी जो कि डिस्ट्रिक्ट वाइज रहेगी, जो काउंसलिंग है वो विश्वविद्यालय द्वारा पृथक से जारी कर दी जाएगी। तो ये सभी थी इसकी जो इम्पोर्टेंट डेट्स थी। अब अपन बात करते हैं कि इस जो वैकेंसी है इसके अंदर कौन-कौन से कैंडिडेट है वो एलिजिबल माने जाएंगे।
एलिजिबल के लिए इसमें बीएससी nursing और पोस्ट बीएससी nursing कैंडिडेट हैं, जिनके साथ में कम्युनिटी हेल्थ जो सर्टिफिकेट था सीसीएचएन का, वो कैंडिडेट इसमें एलिजिबल रहेंगे, या फिर वो किसी भी स्टेट से पास आउट हो या फिर उत्तराखंड के किसी भी nursing कॉलेज प्राइवेट हो या फिर गवर्नमेंट हो या फिर एम्स ऋषिकेश वहाँ से पास आउट हो, वो सभी इसमें एलिजिबल रहेंगे। दूसरा इसमें 21 साल से और 42 साल तक के कैंडिडेट हैं, उनकी एज लिमिट रहेगी। फिजिकली प्रॉपर होने चाहिए और जो फीस है, एप्लीकेशन फ़ीस है, वो इसमें पाँच सौ रुपये इसमें दी हुई है। तो पाँच सौ रुपये इसमें एप्लीकेशन फॉर्म फीस रहेगी। ऑनलाइन ही फॉर्म एक्सेप्ट किए जाएंगे, जिसमें कि पूरे जो डॉक्यूमेंट है वो उनके पास में होने चाहिए। एंट्रेंस एग्ज़ाम है वो ऑनलाइन कंडक्ट करवाया जाएगा, जिसके अंदर की दो घंटे का टाइम रहेगा और इसमें ऑब्जेक्टिव टाइप के जो एमसीक्यूज़ हैं वो आएंगे और प्रश्न पत्र है जो रहेगा वो हंड्रेड एमसीक्यूज इसमें दिए जाएंगे। नेक्स्ट इसमें आता है कि इसमें एग्ज़ाम सेंटर है वो कौन-कौन सा रहेगा। तो एग्ज़ाम सेंटर है पहला देहरादून है और दूसरा है हल्द्वानी, ये दो इसमें एग्ज़ाम सेंटर रहेंगे। बस यही था इस वीडियो के अंदर इंपॉर्टेंट। अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए। चैनल पर नए हो तो चैनल को Subscribe कर लीजिए। धन्यवाद।